नमस्कार, आप देख रहे हैं India ki Baat. मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh, और आज तीन मुद्दे आपके सामने। Rahul Gandhi की वापसी से पूरी तरह से बौखला गई है BJP और उसका प्रचार तंत्र। मुद्दा नंबर दो, संसद में सिमटती विपक्ष की आवाज क्यों? और मुद्दा नंबर तीन, Manipur और Haryana में सरकार की नाकामी, पूरी तरह से डबल इंजन की सरकार जो है वो एक्सपोज्ड हो गई है। मगर हम शुरुआत Rahul Gandhi की वापसी से करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें जो सजा मिली थी दो साल की, जिसके चलते उनकी सांसदी चली गई थी, उस पर रोक लगा दी है। गुजरात से आने वाले फैसलों पर सवाल उठाया। Rahul Gandhi संसद में लौटते हैं, एक भाषण देते हैं, उस भाषण पर सवाल किए जा सकते हैं, मगर उनके खिलाफ झूठा प्रचार खुलेआम संसद के अंदर Smriti Irani चलाती हैं। क्या इस मुद्दे का पंच? शुरुआत हम करना चाहेंगे Urmilesh जी से।
देखिए अभिसार, मैं समझता हूँ कि Rahul Gandhi की संसद में फिर से वापसी, वो भी सुप्रीम कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद, इंडिया यानी इंडिया अलायंस का गठन, उसकी बेहतर फंक्शनिंग, जो दो उसकी बैठकें हो चुकी हैं, इन सब कारणों से एक बड़ी बौखलाहट है सत्ता पक्ष में। और इसी वजह से आपने देखा होगा कि जिस दिन संसद में राहुल आए उस दिन नाना प्रकार के वितंडे खड़े किए गए और डाइवर्ट करने की पूरी कोशिश की गई ताकि उनको तरजीह न मिले।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, एक बात बहुत साफ है कि Rahul Gandhi की आवाज, उनके प्रेजेंस को कैमरे से, माइक से, उनके मुद्दों को हटाने के लिए एक झूठ की दीवार बड़े पैमाने पर खड़ी की गई। और मुझे लगता है जिस तरह से Smriti Irani ने फ्लाइंग किस का एक झूठा वितंडा खड़ा किया, वह Lok Sabha के लिए एक बहुत बिलो द बेल्ट वार करने वाला मुद्दा था। उससे लगता है बहुत परेशान है भारतीय जनता पार्टी। वे चाहती नहीं कि Rahul Gandhi को लोग सुने, समझे और देखा जाए उन्हें। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि Rahul Gandhi के खिलाफ नफरत भारतीय जनता पार्टी के तंत्र में बेपनाह है। पंडित नेहरू के बाद शायद संघ और BJP गांधी परिवार के किसी सदस्य से इतनी नफरत करती है कि उसके खिलाफ झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, न सिर्फ यह भड़काओ और कोशिश है कि उनका राजनीतिक खात्मा हो जाए। तो चलिए इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं Rahul Gandhi जब उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने उनकी सजा पर रोक लगा दिया भाषा, और मैंने देखा पूरा एक प्रचार चल गया। हरीश साल्वे अडानी के चैनल पर आ गए और ये कहने लगे कि Rahul Gandhi को तमीज से बोलना चाहिए, भाषा पर नियंत्रण करना चाहिए। अरे मान्यवर, जरा भाजपा के जो तीन बड़े दिग्गज नेता हैं उनको भी देख लीजिए। सबसे जो यहां पर शॉकिंग बात दिखाई देती है कि सुप्रीम कोर्ट ने मेरिट्स पर कुछ नहीं कहा। साफ तौर पर हम जानते हैं भाषा, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि गुजरात से जो फैसले आ रहे हैं वो बहुत रोचक हैं।
और बड़े रोचक।
रोचक हैं,
दूसरी बात कि जज साहब ने बताया ही नहीं कि भाई आपने अधिकतम सजा क्यों दी।
कोई कारण नहीं बताया था। हाँ, कोई कारण नहीं बताया।
इससे ज्यादा और क्या खतरनाक टिप्पणी हो सकती है मेरिट्स पर?
जी। और देखिए, जिस तरह से सारा मामला सामने आया और जिस तरह से बहस हुई, उससे ये भी पता चला, जो सुप्रीम कोर्ट का पूरा का पूरा फैसला आया, जो उसने रोक लगाई, उसमें दो बिंदु जो आपने कहा वो बिल्कुल साफ है। उन्होंने कहा कि किसी आधार पर, लीगल आधार पे कोई कारण बताना चाहिए कि आप किसी व्यक्ति को इतनी बड़ी सजा क्यों दे रहे हैं। और दूसरा कारण जो उन्होंने बताया कि वायनाड की जनता क्यों वंचित रहे, उसका एक रिप्रेजेंटेशन है, रिप्रेजेंटेटिव है जो Lok Sabha में होना चाहिए।
हम्म
लेकिन आप देखिए अभिसार, उसके बाद भी जिस तरह का दुष्प्रचार है और जिसका जिक्र Urmilesh जी ने भी किया, मैं उसका दोबारा जिक्र करना चाहूंगी। Rahul Gandhi जब पहुंचते हैं पार्लियामेंट, जिस तरह का माहौल है, जिस तरह से उनका स्वागत है, और उसके बाद जिस तरह से एक टूल किट ऑपरेट होता है कि Rahul Gandhi को खबर से बाहर किया जाए, Rahul Gandhi के ऊपर बिल्कुल अनाप शनाप अनर्गल, जिसका एक आधार नहीं है।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
Congress को आप चीन से जोड़ते हैं, Congress को आप दूसरी जगह से जोड़ते हैं, यानी आप चाहते हैं कि Rahul Gandhi की जब वापसी हो रही है तब Rahul Gandhi खबर ना बने पॉजिटिव वे में, एक निगेटिव वे में Rahul Gandhi को पेश करने की कोशिश है।
हम्म बिल्कुल। अच्छा, रा, बिल्कुल Rahul Gandhi के खिलाफ Urmilesh जी उतारा जाता है सबसे पहले। कौन है वो? खैर एनीवेज, वो जो है अनाप शनाप अनर्गल बातें करते हैं संसद के अंदर, और फिर उसके बाद एक फ्लाइंग किस को लेकर विवाद।
निशिकांत जी,
अब संसद ने क्लियर कर दिया है कि वो फ्लाइंग किस नहीं था, मगर मैं कुछ और कहना चाहता हूं। अगर वो फ्लाइंग किस दे भी रहे हैं, हालांकि हम देख रहे थे कि वो जो जेस्चर था वो Lok Sabha के स्पीकर की तरफ था, जाहिर सी बात है जिनके अंदर नफरत भरी हो, जो अपने प्रचार तंत्र के जरिए समाज के अंदर नफरत भरे, उन्हें एक बहुत ही हार्मलेस से फ्लाइंग किस से भी जो है दिक्कत हो रही है।
असल में अभिसार, मैं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को आज के दौर में जिस तरह की ये लोग जिस तरह की राजनीति करते हैं, जिस तरह का सतहीपन और सस्तापन आया है इनकी राजनीति में, वो मैं समझता हूं कि कहीं ना कहीं इनकी विचारधारा में उसकी जड़ें हैं।
Smriti Irani किस तरह से बातें कर रही थी?
हाँ, आप देखिए, आप देखिए हेडलाइंस मैनेजमेंट में ये एक्सपर्ट पहले से रहे हैं, ये तो मैं मानता हूँ, ये आज से नहीं बहुत पहले से रहे हैं और डॉक्यूमेंट्री प्रूफ भी इसके मिलते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक घटना याद आ रही मुझे, उस कारवान में स्टोरी वो छपी थी कि कोई एक बड़ी घटना होनी है, उस पर एक बड़ा नेता कहता है अपने लोगों से कि उस दिन डोंट वरी, कुछ और बड़ी घटना हम कर हो जाएगी, लिहाजा वो हेडलाइन बदल जाएगी।
हम्म
तो ये बहुत योजना के साथ ये काम करते हैं। जिस दिन Rahul Gandhi हाउस में आए, आपने देखा कितना सदन के बाहर कैंपस में जोरदार स्वागत हुआ, सर्वदलीय एक तरह से BJP को छोड़कर सभी ग्रुप्स के एमपीज उनको उनका खैर
हम्म हम्म
यहाँ तक कि एनडीए के सांसद उनसे मिल रहे थे।
मकदम पहुंचे। बहुत सारे लोग देख रहे थे, फोटो ले रहे थे।
हाँ फ़ोटो ले रहे
हम्म
और वैसी स्थिति में, और स्टाफ को भी मैंने देखा पार्लियामेंट के, जो बहुत दहशत में रहता है आजकल मौजूदा सत्ताधारियों की वजह से, वो लोग भी फोटो ले रहे थे। लेकिन माहौल सदन के अंदर जाते ही बदलने की कोशिश की BJP ने और ऐसे मुद्दे उठाए। आपने जिन लोगों का नाम लिया, मैं तो नाम नहीं लेता, आ, मुझे अच्छे लोगों का नाम लेना पसंद है।
हम्म। बिल्कुल सही कहा आपने।
तो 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 आ, मैं आ, मैंने देखा कि अजीब अजीब तरह की बातें वहां की गई जिनका कोई सिर नहीं, कोई पैर नहीं, कोई जिसके तर्क नहीं है, और इसके जरिए हेडलाइंस चेंज करने की कोशिश की गई। ठीक उसी तरह से कल बुधवार को जब सब कुछ चल रहा था ठीक ठाक, ये ठीक है कि Rahul Gandhi जितना पिछले सत्र में शानदार बोले थे अदानी प्रकरण पर, वैसी स्पीच उनकी कल की नहीं थी, ये मैं कह सकता हूं, क्योंकि मैं एक ऑब्जेक्टिवली हाँ एनालाइज करना चाहिए।
अडानी के मुद्दे पर। हम्म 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 बिल्कुल। हम उसकी चर्चा करेंगे आगे हाँ।
लेकिन जो बातें उन्होंने कही वो गंभीर थी, खासकर अपने भाषण के दूसरे पार्ट में।
बिल्कुल।
लेकिन उससे भी चीजों को बदलना, हेडलाइंस चेंज करना, इसके लिए फ्लाइंग किस का मसला आ गया। अब ये इतना सतहीपन है, इतना सस्ता ये आ, सस्तापन इसमें है, इस तरह की बातचीत में मैं समझता हूं कि ये बहुत दुखद है।
हाँ। नहीं, और आप जानते हैं जो Smriti Irani फ्लाइंग किस पर विवाद बना रही है, उन्हें पता होना चाहिए उनसे दो सीट पीछे जो है बृजभूषण बैठे हुए थे।
नहीं। हम्म।
हाँ, उन पर कभी कोई
मतलब इनको इनको
और
कमेंट नहीं किया उन्होंने।
इनको बिल्कुल हाँ।
मिसोजिनी की बात हो रही है, यानी स्त्री विद्वेष की बात हो रही है।
मैं मैं एक चीज़ आप हाँ हाँ।
और देख, और एक सेकंड, एक, एक चीज मैं आपको बताऊं, और उन्होंने सदन में क्या कहा उस पर मैं कमेंट नहीं कर रहा हूं।
हम्म। हाँ।
वो जो 22 सांसदों का डेलीगेशन जो गया और जो पिटीशन दाखिल किया, मेरी कमेंट्री उस पर है केवल, और मैं समझता हूं आप भी उसी की बात कर रहे हैं।
बताइए। हाँ। हाँ बिल्कुल।
वो संसद में क्या कहती हैं इससे हमें कोई मतलब नहीं, हम तो ध्यान से सुनते हैं उनकी बात, नोट करते हैं, उस पर बोलते भी हैं, लिखते भी हैं, लेकिन जो उन्होंने सदन के बाहर या पिटीशन दिया वो बहुत सतहीपन उसमें था, बहुत सस्तापन था।
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
नहीं, और उसमें उसमें एक चीज आपको ऐड कर दूं कि उसमें हेमा मालिनी का हस्ताक्षर था और हेमा मालिनी बाहर आकर बोल रही है नहीं मैंने तो देखा नहीं, <laughs> मैं तो उसकी गवाह नहीं हूं, लेकिन हाँ।
बिल्कुल मैं मैं एक चीज़ यहाँ पर बिल्कुल। मैं मैं एक चीज़ यहाँ पर पूछना चाहता हूँ भाषा यहाँ पर Rahul Gandhi की भाषण की बात करें। मैं इस बात से इत्तेफाक रखता हूँ कि अडानी पर जितना फोकस्ड भाषण था वो इस बार नहीं था। शुरू में काफ़ी वो वक्त ले रहे थे गर्माहट पैदा करने में भाषण पे, मगर सेकेंड हाफ़ में जब वो कहते हैं कि भारत माँ की तुमने हत्या की है, या ये भी कहा है कि भाई लंका को हनुमान ने नहीं, रावण के अहंकार ने जलाया। मैं आपसे यह समझना चाहता हूँ, ये मुद्दे क्या वाकई जनता में एक गूंज पैदा करेंगे या राहुल ने एक बहुत स्वर्णिम मौके को मिस कर दिया?
देखिए अभिसार, मेरा मानना है कि जिस तरह से उन्होंने Manipur के मुद्दे को सीधे भारत माता से जोड़ा और भारत माता की हत्या से जोड़ा, हालाँकि बाद में ये सारे हिस्से हटा दिए गए, उनकी स्पीच से एक्सपंज कर दिए गए, जैसा कि बताया गया है खबरों के मुताबिक, लेकिन इसमें जो उन्होंने एक इमोशनल कनेक्ट पूरे भारत का Manipur से जोड़ा और एक गरिमा की बात की, मुझे लगता है कि वो बहुत जरूरी इमोशनल कनेक्ट था जो आ, किसी और नेता ने उस तरह से नहीं किया।
हम्म।
हालाँकि Congress के जो जिन्होंने डिबेट की शुरुआत की थी Gaurav Gogoi ने, उन्होंने भी बहुत सलीके से रखा।
Gaurav Gogoi. हम्म।
लेकिन यहाँ दूसरी बहुत अहम बात जो उन्होंने रखी, मुझे लगता है उसका कनेक्ट आम जनता से है।
हम्म।
देखिए, रावण को लोग अहंकार के तौर पे जानते हैं।
हम्म।
सामान्य भाषा में लोग क्या बोलते रहे, हमारी दादी तमाम लोग क्या बोलते रहे कि वो बहुत रावण जैसे अहंकारी मत बनो।
हाँ, रावण जैसे अहंकारी मत बनो। हाँ।
ये एक कॉमन प्रचलन में है कि रावण ज्ञानी तो बहुत था, लेकिन उसके अहंकार की वजह से उसने अपना पूरा का पूरा साम्राज्य नष्ट कर दिया।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि, और इसमें हमें यह भी ध्यान रखना है कि जिस समय कल वो स्पीच के दौरान दिखा रहे थे तस्वीरें, जो दो तीन अहम तस्वीरें दिखाई जिसमें अडानी जी के साम्राज्य के लेके तस्वीरें थी, बाकी फोटो जो बाद में Congress ने ट्वीट की, क्योंकि उस समय कैमरा वहाँ से हटाकर कर दिया गया था स्पीकर के पास।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो ये भी दिखा रहा है कि Rahul Gandhi की स्पीच से कितनी परेशानी, विपक्ष के तमाम नेताओं की स्पीच से कितनी परेशानी थी, और Rahul Gandhi को आप जो कह रहे हैं कि लगातार समेटने की कोशिश, उन पर हमला करने की कोशिश, वो एक जो, और स्पीकर जिस तरह से बोल रहे थे, बीच बीच पे उनको रोक रहे थे, जैसे ही वो मोदी जी के बारे में बोलते थे कि मोदी जी सिर्फ दो लोगों की सुनते हैं।
हम्म। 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 आप जानते वैसे हम दूसरे मुद्दे में बात करेंगे Om Birla या माननीय धनखड़ जी के बारे में। मैं देखता था कि जब भी Rahul Gandhi कुछ असहज करने वाली बात कहते थे उनके चेहरे के भाव देख दिए आप Om Birla साहब के।
अब देखिए ना, देखिए खास तौर से, खास तौर से जब उन्होंने कहा, मैं कह रही हूँ इसमें एक और जो बहुत अहम चीज उन्होंने कही जो नीचे तक पहुँची हुई है, बहुत साधारण भाषा में कही उन्होंने कि रावण दो लोगों की सुनते थे, उन्होंने वहाँ पर कुंभकर्ण और मेघनाथ का जिक्र किया, और उसके बाद उन्होंने बताया कि मोदी जी भी सिर्फ दो लोगों की सुनते हैं, Amit Shah और अडानी।
और दूसरी तरफ, और दूसरी तरफ, हाँ। हम्म। हाँ। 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 Amit Shah और अडानी।
तो ये एक कॉमन भाषा में सीधे सीधे जो कॉर्पोरेट लूट है और फेडरलिज्म पे हमला है उसको।
मगर आपको नहीं लगता Urmilesh जी, ये जो मुद्दे हैं, खासकर जो उनका सेकंड हाफ है, ये शुरू में आना चाहिए था। पहले आधा भाषण तो मुझे लगता है बहुत ही दार्शनिक हो गए थे। Rahul Gandhi को एक तो फोकस रहना पड़ेगा, भैया आप राजनेता हैं या दार्शनिक हैं।
अभिसार, मैं समझता हूं कि Rahul Gandhi जी को अपनी स्पीच जो है बिल्कुल बिंदुओं पर, पॉइंट्स पर, मुद्दों पर शुरू करनी चाहिए थी और वहीं अंत करनी चाहिए। पार्लियामेंट एक ऐसा फोरम है जहां पर लोगों को बात आपकी समझ में आए और साथ में सारे तथ्य हों, आपके दिमाग में जो भी है, आपकी वैचारिकी जो भी है, उसको सहज और सुगम भाषा में पेश करना होता है। पहले जो शुरुआत उन्होंने की वो इतनी दार्शनिकता और उसमें इतना रिपीटेशन था, जो बातें वो कई बार कह चुके हैं उसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। मैं समझता हूं कि उनको Manipur से शुरू करना चाहिए था और फिर उनको गवर्नेंस के मुद्दे पर जिस तरह ये Congress BJP की जो गठबंधन सरकार है वो लगातार फेल करती रही है, उस पर फोकस करना चाहिए था। तो मैं अगर कंपेयर करूं पिछले सत्र में Rahul Gandhi और इस सत्र में Rahul Gandhi, मैं समझता हूं कि बहुत फर्क था।
भाषा भाषा शायद आप इत्तेफाक नहीं रखते हैं,
अद्भुत अद्भुत स्पीच थी उनकी
नहीं हाँ।
Urmilesh जी से आप
पिछले।
नहीं मैं मैं इसलिए इत्तेफाक नहीं रखती क्योंकि जो उनका मेजर थ्रस्ट था जहां उन्होंने ये कंपैरिजन किया जिससे बहुत परेशानी उस सेक्शन में है जो भक्तगण हैं।
इत्तेफाक नहीं रखती। हम्म हम्म
जैसे ही आप Manipur को कनेक्ट करेंगे भारत माता से और ये सीधे सीधे कहेंगे कि Manipur में भारत माता की हत्या की गई और वहां उन्होंने पर्सनल कनेक्ट किया गया कि मेरी एक मां यहां बैठी है और एक मां Manipur है।
हम्म
ये जो कनेक्ट है, ये जो इमोशनल कनेक्ट है Manipur को लेकर, ये एक मेन स्ट्रीम का लीडर सदन के भीतर कर रहा है, ये मुझे एक अहम डेवलपमेंट उसमें लगा।
हम्म
और दूसरा जो मैंने पहले भी कहा कि आप जो मिथ को लेकर चलते हैं, क्योंकि आपको सीधे निशाना वहां पर इस पूरे सदन में चर्चा सबसे ज्यादा क्या है कि मोदी इतने अहंकारी हैं कि वो सदन में नहीं आना चाहते।
हम्म हम्म ठीक है। हम्म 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 हाँ हाँ हाँ।
मुझे दो लाइन कहने दीजिए। देखिए बिल्कुल आ, मैं आपको बताऊं कि Rahul Gandhi जी की जो मंशा या इंटेंशन उस पर मैं नहीं शका, वो तो अच्छा बोलना ही चाहते थे, लेकिन आप देखिए उन्हीं की पार्टी के Gaurav Gogoi जिस तरह का तथ्यात्मक और कन्विंसिंग लोगों तक उतर जाने वाली बात उन्होंने कही और कोई बात एक्सपेंज नहीं की, और एक सेकंड, हाँ।
मैं वही बोलना चाहता था। और वो हिंदी भाषी भी नहीं है।
और कोई बात उनकी एक्सपंज भी नहीं की जा सकती थी। एक अच्छे पार्लियामेंटेरियन का गुण क्या है, 40 साल के अपने पत्रकारिता के जीवन में 35 साल मैंने पार्लियामेंट और विधानसभाएं कवर की हैं। एक बेहतरीन पार्लियामेंटेरियन वो है कि वो सब कुछ बोल दे लेकिन हाउस का स्पीकर एक्सपंज कुछ ना कर सके, इस तरह बोले।
ठीक है। हम्म हम्म चलिए
और उस मामले में कनिमोझी, Gaurav Gogoi, सौगत राय, ये फैंटास्टिक स्पीकर रहे अपोजिशन की तरफ से।
चलिए ठीक है। हाँ चलिए। और मैं ये बता दूं कि देखिए उनके सामने मुकाबला किससे था उनका? निशिकांत दुबे या Smriti Irani से नहीं, जो कि ऑब्सेस्ड है उनसे। उनका मुकाबला प्रधानमंत्री Narendra Modi से है, Amit Shah से, जिन्होंने दो घंटे का लंबा चौड़ा भाषण दिया। हालांकि Congress ने जो बहुत ही फोकस सवाल किए थे उसका जवाब Amit Shah ने नहीं दिया। वो सवाल कौन कौन से हैं? सवाल नंबर एक कि आपकी अपनी पुलिस सेना पर एफआईआर कर रही है, असम राइफल्स पर एफआईआर कर रही है। आपने बीरेन सिंह पर कोई एक्शन नहीं लिया। हम लगातार देख रहे हैं वहाँ पे हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं, ड्रग्स का कारोबार बढ़ रहा है, फॉरेस्ट कट रहा है, ये सब BJP के कार्यकाल में हो रहा है। ये तमाम फोकस सवाल थे जिसका जवाब Amit Shah ने नहीं दिया और इसे जो है उठाया जाना चाहिए था। अब हम रुख करते हैं अपने दूसरे मुद्दे का, और वो दूसरा मुद्दा क्या है? संसद के अंदर विपक्ष की आवाज जो है उसे दबाया जा रहा है। जब Rahul Gandhi बोलते हैं तो कैमरा उन पर नहीं रहता है, और जब डेरेक ओब्रायन कोई मुद्दा उठाते हैं तो तुरंत जगदीप धनखड़ उन्हें सस्पेंड कर देते हैं। और दिलचस्प बात यह है, वो इस कदर से सस्पेंड करने के लिए आतुर होते हैं कि वोटिंग भी नहीं बुलाते हैं वो। और संजय सिंह के साथ जो हुआ हम सब जानते हैं, ये हो क्या रहा है संसद के अंदर। क्या है इस मुद्दे का पंच? इस बार भाषा से शुरुआत करते हैं।
मुझे लगता है अभिसार कि 2019 के बाद शायद ये इकलौता ऐसा सत्र है जिसमें विपक्ष इतना लामबंद है। इंडिया के तौर पर उसका प्रेजेंस है, सारे लोग एक साथ हैं और पहली बार मोदी सरकार को उसने मजबूर किया कि आप जवाब दीजिए, noconfidencemotion लेकर आए। इससे बौखलाहट बहुत साफ है और मुझे लगता है विपक्षहीन लोकतंत्र का जो सपना मोदी सरकार देख रही है, इसीलिए विपक्ष को ब्लैकआउट करने के लिए सारे दांव पेच, सारे दांव पेच पूरी बेशर्मी के साथ खेले जा रहे हैं। अब इसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि कहीं ना कहीं सरकार ये चाहती है सांसदों के, विपक्षी सांसदों के रिमार्क्स को एक्सपंज करके इतिहास के पन्नों में विपक्ष को खलनायक के तौर पर पेश किया जाए। मगर BJP एक बात भूल रही है, आप जिस जरिए के, जिस ऑफिशियल चैनल के जरिए उन्हें खलनायक के तौर पर पेश कर रहे हैं, उसी की विश्वसनीयता खत्म हो रही है, तो आप विपक्ष को घेर नहीं पाएँगे। Urmilesh जी, बताइए क्या है इस मुद्दे का पंच?
नहीं, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि मैंने देखा Lok Sabha में जब कनिमोझी बात कर रही थी उस वक्त हाउस में संसद चैनल पर सवाल खड़े कर दिए गए और तमाम अपोजिशन के एमपीज कहने लगे कि ये क्या हो रहा है। तो मुझे लगता है कि ये सरकार ठीक काम नहीं कर रही है, वो अपने लिए ठीक नहीं काम कर रही है और भारत की संसद के लिए ठीक काम नहीं कर रही है, उसके चैनल के लिए ठीक काम करने की नहीं कर रही है, जिसकी क्रेडिबिलिटी बहुत ज़बरदस्त रही है।
आ, मेरे सामने कुछ स्क्रीनशॉट्स हैं। संसद टीवी ने सभी सांसदों के भाषण को जो है वो रखा है और इन स्क्रीनशॉट्स में आप देख सकते हैं Smriti Irani ने जो भाषण दिया है थंबनेल में उनकी इमेज है।
आ, उसी तरह से जो तमाम दूसरे सांसद हैं सत्ता पक्ष के थंबनेल में उनकी तस्वीर है। मगर Rahul Gandhi के भाषण में थंबनेल की उनकी तस्वीर नहीं है। थंबनेल में Lok Sabha अध्यक्ष Om Birla की तस्वीर है। और ये पक्षपात जो है भाषा वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। हम देख रहे हैं कि Rahul Gandhi जैसे ही अडानी की बात करते थे मतलब Om Birla साहब एकदम हिल जाते थे उनके चेहरे में जो तमतमा जाता था भाव। हाँ आप ये मत बोलिए, ऐसा मत करिए। और दूसरी तरफ़ सत्ता पक्ष जो मर्ज़ी करे। आपको याद है नारायण राणे ने क्या अभद्र व्यवहार किया था?
जी। कितनी कितनी गंदे ढंग से उन्होंने बोला, मतलब धम औकात की बात कर रहे हैं और वो सब कुछ चल रहा है, कुछ एक्सपेंज नहीं किया जा रहा है, सब
कितने गंदे ढंग से किया था? हाँ हाँ
नहीं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए थी दरअसल,
कुछ।
हाँ
आप आप कैसे किसी और सांसद को बोल सकते हैं कि मैं तुम्हारी औकात बताऊँगा?
कार्रवाई होनी
हाँ।
इतना मतलब गाली गलौज की भाषा पार्लियामेंट के भीतर हो रही है और आप विपक्ष को लगातार बायकॉट कर रहे हैं, ब्लैकआउट कर रहे हैं। और यहाँ देखिए अभिसार, एक चीज और, इतना कमिटमेंट है अडानी जी के प्रति कि जैसे ही Rahul Gandhi, हमें तो बाद में पता चला जब Twitter हैंडल पर डाला गया कि Rahul Gandhi क्या-क्या फोटो दिखा रहे थे कि अडानी जी का देश में कैसे विस्तार हुआ, इसकी दो तस्वीरें उन्होंने दिखाई, लेकिन ब्लैकआउट, क्योंकि उस समय देश और दुनिया सिर्फ बिरला जी को देख रही थी।
हम्म हम्म।
जब उन्होंने दिखाया कि मोदी जी कैसे बैठे हुए हैं अडानी जी के साथ और अपने उद्योगपति मित्रों के साथ, इसमें क्या दिक्कत है? ये फैक्ट है, आपको कम से कम दिखाना चाहिए।
हम्म।
लेकिन कनिमोई तक को सोचिए कि कनिमोई जो इतना सीजन्ड, बहुत ही गंभीर ढंग से सवाल उठा रही थी, स्त्री पक्ष को रख रही थी, बता रही थी कि आप ये क्या नौटंकी कर रहे हैं, क्योंकि बहुत गंभीर आरोप यहाँ पर भाजपा के तमाम महिला सांसदों ने लगाया उस वीडियो को लेकर कि वो वीडियो इस समय क्यों आया।
हाँ। हम्म हम्म
अरे मैडम आप भूल गई, आपकी डबल इंजन की सरकार, Manipur में इंटरनेट बैन था, जब इंटरनेट खुला तब वो वीडियो आया, और वीडियो किस समय आया, इससे क्या अपराध कम हो जाता है?
हम्म। बिल्कुल। Urmilesh जी, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, ये जो Om Birla साहब कहते हैं कि मेरे हाथ में नहीं है कैमरा कहाँ जाता है, क्या उस बात पर विश्वास किया जा सकता है? जो कैमरा कहाँ क्या फोकस रहता है, ये तो एक पॉलिटिकल कंट्रोल है ना।
देखिए, बात यह है कि जो हाउस का संचालन है वो बुनियादी तौर पे जो सिस्टम वहाँ का है पूरे के पूरे पार्लियामेंट का, उस वो कंट्रोल करता है और उसका जो हेड होता है निश्चित रूप से प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है।
हम्म हम्म
अब ये अलग बात है कि जो टेक्निकली बटन ज़ाहिर है वो किसी पदाधिकारी के पास नहीं होता है, वो चलाने वाले लोगों के पास होता है, जो चैनल चलाने वाले लोग हैं।
हम्म
हम उस पर उतना नहीं जाएँगे जितना इस मुद्दे को देखा जाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि देखिए, पार्लियामेंट किसी एक पार्टी की नहीं है, पार्लियामेंट सरकार की भी नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
पार्लियामेंट का जो फ्लोर है वो एक छोटी पार्टी से लेकर एक बड़ी पार्टी सबके लिए है। अंतर बस यही है कि जो टाइम का अलॉटमेंट होता है बोलने के लिए वो सबसे बड़ी पार्टी को सबसे ज्यादा होता है, दूसरे नंबर की, की पार्टी को उसके बाद होता है, लेकिन वहां पर समान समानता है सदस्यों की, इसीलिए वहां सभी माननीय सदस्य हैं।
हम्म हम्म
तो मेरा यह कहना है कि ये जो उनके उनके वक्तव्य के दौरान जो उनका उनको दिखाने का मसला है पहले तो चैनल होते नहीं थे पहले तो केवल रेडियो रिपोर्ट करता था अखबार रिपोर्ट करता था हम लोग तो उस दौर में भी पार्लियामेंट कवर किए हैं।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
लेकिन आज जब वो आप कर रहे हैं तो आपको प्रॉपरली वैसे ही करना चाहिए जैसे आप Smriti Irani जी का कर रहे हैं Amit Shah जी का कर रहे हैं या किसी भी सत्ता पक्ष के आदमी का कर रहे हैं अपोजिशन का हूबहू उसी तरह होना चाहिए ऐसा न होना मैं समझता हूँ कि ये अपने चैनलों पार्लियामेंट के चैनलों का एक तरह
हम्म हम्म। बिल्कुल। भाषा हम्म भाषा
जी।
से उससे को डिनग्रेट करना है।
एक और चीज़ हमने देखा और उसमें देखिए साफ़ तौर पर अगर मैं कहूँ कथित पक्षपात दिखाई देता है कि डेरेक ओब्रायन काफ़ी गुस्से के साथ कह रहे थे Manipur पर और मैं देखता हूँ जगदीप धनखड़ साहब तमतमा जाते हैं तुरंत कहते पीयूष गोयल को सस्पेंशन का करो।
जी।
अच्छा पीयूष गोयल का, कागज़ पर्चे के साथ भी तैयार होते हो से पढ़ने लगते हैं जैसे पहले से सुनियोजित हो। अच्छा बात वहाँ पर नहीं रुकती है ये बात तो होती ही है। इसके अलावा उस गुस्से में माननीय धनखड़ जी भूल जाते हैं कि भैया वोटिंग तो करवाइए इनके सस्पेंशन को लेकर वो भी नहीं करवाते हैं।
जी।
मगर चलिए उससे डेरेक ओब्रायन का फ़ायदा हुआ कि वो वापस आ गए।
हम्म। फ़ायदा हुआ कि सेंगोल वापस आ गए। हाँ वापस आ गए।
मगर इससे ये तो पता चलता है कि ये सिस्टम कितना अनजस्ट है, कितना पक्षपाती है
हाँ क्योंकि देखिए इतना अकूत बहुमत, मुझे तो हैरानी होती है कि इतना अकूत बहुमत होने के बाद आप विपक्ष से इतना डरे हुए हैं। वजह वजह दरअसल अभिसार ये है कि ये लोकतंत्र का संगोल युग है, राजदंड है, राजशाही की तरफ़ वो पूरी मानसिकता वही है कि हमें राजा के प्रति जवाबदेह रहना है। तो धनखड़ जी अपनी सीट के प्रति नहीं, वो जवाबदेही उनकी राजा के प्रति है कि हमने कितना कमिटमेंट किया, कितने सांसदों को आपने बाहर का रास्ता दिखाया, कितना दबाव बनाया।
राजा के प्रति।
और तो और जब मुझे लगता है कि इस तरह से अभद्र भाषा का इस्तेमाल होता है तब भी कोई हस्तक्षेप नहीं होता। और एक चीज मैं जरूर कहना चाहूँगी, जिस तरह से ये फ्लाइंग किस के नाम पर Rahul Gandhi के खिलाफ दुष्प्रचार किया गया, क्योंकि अब तो ये दुष्प्रचार है, Lok Sabha सेक्रेटेरिएट ने कहा कि हमारे पास कोई एविडेंस नहीं, इसमें फंस इसलिए भी गए क्योंकि आ, कैमरा तो Rahul Gandhi के पास था ही नहीं, फोकस तो दूसरी तरफ था, तो आपके पास क्लोजअप नहीं था।
हम्म। हाँ। हम्म।
लेकिन इससे ये पता चलता है कि संसद के भीतर भी इस तरह से दुष्प्रचार, ये पर्सनल अटैक है।
हम्म। जी।
अगर आप कहिए कि एक व्यक्ति जो विपक्ष का बड़ा नेता है वो मिसोजिनिस्ट है, यानी वो स्त्री वेश रखता है, पूरा डिबेट आप देखिए, कल का प्राइम टाइम आप देखिए, सारा का सारा डिबेट वहीं पर फोकस हो गया कि ये शख्स कैसे फ्लाइंग किस देके महिलाओं का अपमान, मतलब इतना बड़ा झूठ एक मंत्री, एक मंत्री सदन में रखती है और कोई अफसोस नहीं।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। अपमान कर रहा है। नहीं, इतना बड़ा झूठ, बिल्कुल।
मुझे लग रहा था कि आज कुछ उस पर बोलेंगे, कोई अफसोस नहीं, कोई जवाबदेही नहीं।
नहीं, Smriti Irani का तो एक रिकॉर्ड है Rahul Gandhi पे लगातार झूठ बोलना, बार बार झूठ बोलना। माननीय मोदी जी उस कह भी गए उस ऐतिहासिक भाषण में, झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, हर मुद्दे पे झूठ बोलो, और उसी का अनुसरण इनकी पार्टी के नेता करते हैं। अब हम रुख करते हैं अपने तीसरे मुद्दे का, और मुद्दा है Manipur और Haryana.
Manipur के मुद्दे पर वहाँ की सरकार असम राइफल्स के खिलाफ एफआईआर करती है। कल्पना कीजिए बिहार में होता, क्योंकि असम राइफल्स में सेना भी होती है, वो असम राइफल्स जो Amit Shah के अंतर्गत आता है। राष्ट्रवाद को लेकर कितना बड़ा बवाल हो जाता। और उसी तरह से नूह में, Haryana में जो हिंसा हुई, उस पर पंजाब High Court की जो टिप्पणी है वो कितनी शॉकिंग है। क्या है इस मुद्दे का पंच? Urmilesh जी बताएँगे।
देखिए, अभिसार, नौ साल के दौर में अगर आप देखें तो जितनी स्टेट गवर्नमेंट्स हैं भारतीय जनता पार्टी लेड, उनकी जो गवर्नेंस की जो स्टाइल है, गवर्नेंस का जो उनका मॉडल है, वो सबसे देश में सबसे रद्दी अगर गवर्न गवर्नेंस कहीं है तो भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा सरकारों का है। इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये ऐसे लोग भी कहते हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि वो BJP के प्रति सिंपैथेटिक रहे हैं। और दूसरी बात, जहां तक कम्युनलिज्म का सवाल है, इसको छोड़कर उनके पास इस समय कोई एजेंडा नहीं है, क्योंकि उनको लगता है कि 2024 का चुनाव इसी मुद्दे पर लड़ा जाना चाहिए, तभी कुछ कर पाएंगे।
जी। भाषा, क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, मेरा ये मानना है कि वे विफल नहीं, यही उनका एजेंडा है, यही वो करना चाहते हैं। और कम से कम नूह वाले मामले में Haryana मेवात को जिस तरह से लिमिटेड ढंग से जलाया गया, जिस तरह से खुली छूट दी गई तमाम दंगाइयों को, जो वीडियो भी जारी कर रहे थे, सब कुछ कर रहे थे, उससे ऐसा लगता है, Manipur को देख के ऐसा लगता है कि बहुत सुनियोजित ढंग से मेजॉरिटी और माइनॉरिटी के भीतर जो लड़ाई है, एक अघोषित सिविल वॉर स्थापित करके वे 2024 में अपनी चुनावी नैया पार लगाने की तैयारी कर रहे हैं। यही उनका एजेंडा है। अभिसार, आ, क्या है इस पे आपका पंच अभिसार?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भारतीय जनता पार्टी को अपना राष्ट्रवाद पर कुछ कहने का अधिकार है, ना गवर्नेंस पर। और क्यों मैं बताता हूं। राष्ट्रवाद इसलिए, जैसे मैं आप बता चुका हूं कि Manipur सरकार ने असम राइफल्स पर केस किया। अब सोचिए किसी और राज्य की सरकार अगर देश की सेना पर केस करती तो आप सोच सकते हैं क्या बवाल होता मीडिया में। और दूसरी बात, नूह में जो सांप्रदायिक हिंसा हो रही है, पंजाब Haryana High Court ने कहा कि यहां पर क्या आप नरसंहार करवाना चाहते हैं? इतनी कठोर टिप्पणी, ये करारा तमाचा इस डबल इंजन की सरकार पर। तो भाषा, हम बात करते हैं Haryana पर जो टिप्पणी आई है, नरसंहार की बात की जा रही है, ये कह रहे हैं कि भाई बुलडोजर चलाने का अधिकार आपको दिया किसने? ये करारा तमाचा उस पूरे प्रचार तंत्र पर है जो बुलडोजर का महिमा मंडन करता है। और नरसंहार, नाउ नरसंहार बहुत बड़ा शब्द है भाई, आप नरसंहार की बात कर रहे हैं तो।
जी, बहुत बड़ा शब्द है। जी। जी, क्योंकि और देखिए, जो ये देश की राजधानी दिल्ली से कुछ किलोमीटर दूर हुई घटना का जिक्र है अभिसार, ये कोई बहुत दूर की बात नहीं है, Manipur तो बहुत दूर हुआ। इससे ये लगता है कि जिस तरह से नूह मेवात और पूरे गुड़गांव को जलाया गया, जिस तरह से सुनियोजित साजिश थी, क्योंकि हम सब ने देखा कि पूरी शोभा यात्रा से पहले जिस तरह के वीडियो आ रहे थे तब भी प्रशासन चुप, खट्टर जी चुप, उनकी सरकार चुप, पुलिस चुप।
हम्म।
वहां का डिप्टी सीएम कह रहा है कि हाँ पुलिस ने यहां काम नहीं किया, कोई और नहीं।
हम्म हम्म।
और जिस तरह से उसके बाद भी बुलडोजर चलाया गया, मुझे लगता है कि ये बुलडोजर दरअसल देश के संविधान के खिलाफ चल रहा है, देश में कानून व्यवस्था के खिलाफ चलाया जा रहा है। उसी का प्रतीक बन गया है कि आप माइनॉरिटी को, जो छोटे में लोग हैं।
और पता है ये ये सरकार इतनी बेशर्म है भाषा, इतनी सख्त टिप्पणी के बावजूद उन पर कोई असर नहीं पड़ेगा, इसे तमगे के तौर पर पहन के चलेंगे।
जी, और देखिए पड़ेगा नहीं, नहीं पड़ा, क्योंकि अभी भी जो तमाम दंगाई हैं, जो वीडियो जारी कर रहे थे, जो दुकानों को तोड़ रहे थे, सबके कैमरे में फोटोज हैं, सबके वीडियोज हैं, लेकिन कार्रवाई के तौर पे देखिए, एफआईआर के तौर पे देखिए, आ, कहीं से भी मैच नहीं होता है कार्रवाई एक समाज और दूसरे समाज।
हाँ। हम्म। बिल्कुल।
और एक आ, दूसरी तरह से मुझे लगता है जो सबसे खतरनाक है कि एक तरह से एक सेक्शन को पैदा कर दिया गया है जिसके दिमाग में बैठा दिया गया है कि तुम रिवॉल्वर दिखाओ, सब नूह में जिस तरह से हथियारों का प्रदर्शन था और आपके ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी, ये लॉलेसनेस हम सबके लिए खतरनाक है।
अच्छा। हम्म। ठीक है। ठीक है। हम्म। मैं मैं Urmilesh जी तरह Haryana से थोड़ा इतर मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं Manipur के बारे में, क्योंकि मेरे ख्याल से ऐसा तो कभी नहीं हुआ है। हालांकि भाजपा के ही अमृतकाल में ही हुआ है कि जहां मिजोरम की पुलिस जो है वो असम की पुलिस को मार रही है, जो असम है वो ये फरमान जारी कर रहा है कि हम मिजोरम के लोगों को एंटर नहीं करने देंगे, सरकारी तौर पर यह फरमान जारी हुआ है। मगर सबसे शॉकिंग बात कि भाई सेना के खिलाफ पुलिस केस करना, अब सोचिए यही अगर नीतीश की सरकार ने किया होता या विपक्षी राज्य की या पश्चिम बंगाल में हो गया होता, आप अंदाजा लगा सकते हैं गोदी मीडिया ने उस पर राष्ट्रवाद की दुहाई देकर क्या-क्या डिबेट्स किए होते। इनके पास अब अधिकार रह गया है देशभक्ति राष्ट्रवाद पर बोलने का।
और आपको याद होगा कुछ ही दिन पहले मिजोरम और एक और जो स्टेट है बगल का, उसके बीच की पुलिस में आपस में गोलियां चली थी, बहुत भयानक हुआ था।
हम्म। बिल्कुल वही।
और जब Amit Shah जी से पूछा गया तो उन्होंने कहा इसको हम देख रहे हैं और उसको संभाल रहे हैं।
हम्म।
नॉर्थ ईस्ट के जितने स्टेट्स हैं उसको BJP ने कोऑर्डिनेटर बना रखा है असम के चीफ मिनिस्टर साहब को, जो न जाने क्या क्या बयान देते रहते हैं और तमाम तरह के नेताओं पर, तमाम तरह के राजनीतिक दलों पर उनके जो कटाक्ष होते हैं वो बहुत विरुद्ध बेल्ट होते हैं।
हम्म। हम्म।
खैर उस पर हम नहीं जाएंगे, लेकिन जो आपका ये सवाल है, देखिए ये तब होता है जब आपके पास पॉलिटिकल लीडरशिप ना हो, जब आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक खास ढंग की सेक्टेरियन विचारधारा, उसी के बल पर आप राज चलाते हो, नौकरशाही जो है उसी के इर्द गिर्द घूम रही हो।
हम्म।
आपको याद मालूम है ये जो जितने स्टेट्स हैं वहां पर नौकरशाही के जरिए दिल्ली राज कर रही है, कहने के लिए मुख्यमंत्री हैं।
हम्म।
अब आप वीरेंद्र सिंह को देख लीजिए, वीरेंद्र सिंह को क्यों नहीं हटाया गया? क्योंकि वीरेंद्र सिंह, मैं नहीं समझता कि N Biren Singh का कोई महत्व है। उनके लिए बस यह है कि जी हुजूरी करनी है, अपनी स्टेट की जनता की नुमाइंदगी नहीं करनी है। भारतीय जनता पार्टी के जो केंद्र में नेता बैठे हैं वो जो कह रहे हैं उसके अनुसार काम होना चाहिए। यानी अगर कुकी क्षेत्र में जमीन हड़पनी है भविष्य में कारपोरेट के लिए तो उसमें वो साथ दें केंद्र का।
हाँ।
केंद्र की जो कथित आर्थिक नीतियाँ हैं उनके इंप्लीमेंटेशन में
ठीक है। ठीक है, आखिरी टिप्पणी आखिरी
मैं मैं Manipur
जनता के खिलाफ भले जाएँ।
टिप्पणी आखिरी टिप्पणी।
मैं Manipur पे एक चीज और जोड़ना चाहूँगी जो बहुत जरूरी है। देखिए, असम राइफल्स पर भरोसा किसको है? असम राइफल्स पे वहाँ पर जो आदिवासी समाज है, जो कुकी समाज है, जो नागा समाज है, वो लगातार कह रहा है अभी साहब कि हमें भरोसा है असम राइफल, या आप सेना भेजिए यहाँ पर। और जो लोकल पुलिस है, क्योंकि वो उसमें मैतेई समाज का एक दबदबा है और हमने देखा है कि किस तरह से वहाँ पर जो मैतेई समाज लगातार हथियारों को ले जा रहा है, तमाम चीजें कर रहा है, सब कुछ पब्लिक डोमेन में है।
हम्म। हम्म।
और जिस तरह से असम राइफल्स को हटाया गया इंपॉर्टेंट चेक पोस्ट से, ये मांग किसकी थी?
हम्म।
ये मांग थी मैतेई समाज की। और हमें नहीं भूलना चाहिए कि जो नौ हिल स्टेट हिल एरियाज हैं, वहाँ पर लोग मांग कर रहे हैं कि आप सेना भेजिए, लोकल पुलिस हमारे पक्ष में नहीं खड़ी।
जी। ठीक है। हम्म।
ये कहकर, ये कर कर दरअसल जो आदिवासी समाज है उसको और संकट में डाल दिया गया है, क्योंकि बता दिया गया है कि अब तुम्हें इसी पुलिस के हवाले रहना होगा।
ठीक है।
और Rahul Gandhi ने देखिए Lok Sabha में चर्चा के दौरान ये बात कही भी कि अगर आपने सेना भेजी होती एक दिन में सब कुछ ठीक हो गया होता, लेकिन आपने नहीं भेजी।
ठीक है। हम्म। बिल्कुल। अब सेना के शौर्य का इस्तेमाल वोटों के लिए करते हैं, मगर जहाँ सेना का सही मायने में किरदार है या हो सकता है जिसका ज़िक्र Rahul ने किया, वहाँ पर सेना का कोई जो है इस्तेमाल नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया भाषा और Urmilesh, आप दोनों का India ki Baat में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।